Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, हम लोगों ने बेल्ट वाले ब्लाउज़ की विद लाइनिंग के साथ में हम लोगों ने इसकी कटिंग पिछले वीडियो में देखा था। तो आज के इस वीडियो में हम लोग उसी ब्लाउज की सिलाई सीखने वाले हैं। तो उस cutting की वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो पहले कटिंग की वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद इसको देखिए। तो जैसे हमने वहाँ पर कटिंग किया था, है ना, तो अब हमने क्या किया, फ्रंट पार्ट उठा लिया है, लेकिन फ्रंट पार्ट के अस्तर को हमने कैसे रखा है, उल्टे साइड में रखा है। मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में हमने अपना अस्तर रखा हुआ है और बस यहाँ पर पिन से इसको सिक्योर करके रखा है और यहाँ पर हमें साइड साइड से सिलाई लगा लेनी है। तो बस यहाँ पर हम साइड साइड से इसे सिलाई लगा लेते हैं। बड़ी बखिया से ये सिलाई लगा रहे हैं हम। तो बस इस तरह से यहाँ पर पूरे में हमने सिलाई लगा ली। इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें बिल्कुल बराबर से अपने अस्तर वाले फैब्रिक के कटिंग कर देनी है। तो इस तरह से ये हम यहाँ पर इसे कट कर देते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया। अब जो हमारी सेंटर से लाइन है तो उसी लाइन के दोनों साइड से हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगाया, बीच से इसे कट कर देना है। ये हमने यहाँ पर इसे अलग कर लिया। अब अलग-अलग करने के बाद यहाँ पर हमारी बेल्ट भी है तो बेल्ट को भी अलग-अलग करेंगे। तो जो हमने पहले वाला निशान लगाया था ना, उसके ऊपर जो निशान लगाया था वही हमारा निशान है, उसी के दोनों साइड से हमने सिलाई लगाया और इसको भी हमने कट कर लिया। सेम ऐसे ही दूसरा वाला पार्ट भी हम यहाँ पर कट कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर चारों पार्ट अलग-अलग कर लिया है। अब यहाँ पर एक एक पार्ट हम जोड़ना सीखेंगे। तो चलो कैसे जोड़ते हैं। सबसे पहले हमने एक पार्ट लिया, लेने के बाद यहाँ पर सबसे पहले हम अपना टक्स कंप्लीट करते हैं। तो ये हमने यहाँ पर नीचे वाला टक्स को ऐसे डबल फोल्ड कर लिया है, ऐसे फोल्ड करा है जैसे हमने निशान लगाया था, और बस यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली। अब जैसे हमने ये वाला टक्स बनाया है ना, सेम ऐसे ही बाकी के बचे हुए चारों टक्स बना लेंगे, मतलब तीनों टक्स। तो बस ऐसे ही फोल्ड करना है। और हाँ, हमेशा टक्स में डबल सिलाई चलानी है जिससे कि हमारी ये टक्स खुले नहीं, और अगर ये टक्स खुल गए तो हमारा पूरा ब्लाउज़ फिर फिटिंग अच्छी नहीं रह जाएगी, वो बेकार हो जाएगा थोड़े ही दिनों में, इसलिए डबल सिलाई लगा दीजिएगा। अब ये टक्स डालने के बाद यहाँ पर हम बेल्ट जोड़ेंगे। तो जैसे हमने कटिंग किया है सेम वैसे ही इसको हम जोड़ देंगे। तो बस यहाँ पर इसको ऐसे पकड़ना है और गोलाई में हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो चलो यहाँ पर ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है इस तरह से। अब ये सिलाई लगाने के बाद इसको पूरा ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर हम फिर से ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई लगा दिया। अब इसके बाद जो एक्स्ट्रा का इस तरह से धागा वगैरह निकला हो उसे हमें कट कर देना है। तो ये हमारा एक पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब जैसे ये पार्ट कंप्लीट हुआ है ना, सेम ऐसे ही दूसरा वाला पार्ट भी हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलो इसे भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोनों पार्ट हमारे कंप्लीट हो गए हैं, देख सकते हो।
अब ये पार्ट कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर हम अपने हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, चलो यहाँ पर हम पट्टियाँ जो हमने कट किया था, कटिंग करते समय मैंने आपको बताया था कि इनमें हम जॉइंट लगा लेंगे क्योंकि छोटे-छोटे से टुकड़े थे, हमने जॉइंट लगा के इसकी लंबी पट्टी बना ली है। अब यहाँ पर हमें घटवा पट्टी के लिए तो सिर्फ अस्तर की पट्टी चाहिए, लेकिन बढ़ुआ पट्टी के लिए हमें मेन फैब्रिक अस्तर की दोनों की पट्टी चाहिए, जैसे कि हमने कटिंग करते समय बताया था। तो हमने यहाँ पर क्या किया, अभी हम सबसे पहले घटवा पट्टी लगाएंगे। तो इस तरह से ये पट्टी को रखा, रखने के बाद यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है और बस ये हमने सिलाई लगाया। इसके बाद यहाँ पर हमारा जो एक्स्ट्रा का पट्टी है उसे हमें बराबर से कट कर लेना है। तो ये हमने कट कर लिया। अब ये कटिंग करने के बाद इसको पूरा ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करेंगे और ऊपर से सिलाई लगा देंगे। अब ये सिलाई लगाने के बाद इस पट्टी को हम ऐसे अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे, हाथ से प्रेस कर लेंगे और फिर से इसको अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और फिर से हाथ से प्रेस करेंगे और साइड साइड से हम यहाँ पर बड़ी बखिया से सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर हम साइड से बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेते हैं क्योंकि यहाँ पर बाद में हमें तुरपाई करनी होगी और ये सिलाई खोलनी होगी। तो चलो हमने ये सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। तो ये हमारी घटवा पट्टी बन चुकी है। अब चलो बढ़ुआ पट्टी कैसे बनाते हैं, तो इसको हमने ले लिया। अब ये बढ़ुआ पट्टी लेने के बाद इसको हम इस तरह से रखेंगे, ऐसे हमने ये रखा। तो जो हमारा मार्जिन है उसको हम अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए रखेंगे। कोई साइड भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये पट्टी तो हमारी वैसे भी पूरी अंदर चली जाती है। अब हमने इसको एक साइड से रखा और बड़ी बखिया से चारों साइड हमें यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। अब इसके बाद जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे कट कर देना है। एक साइड इतना फैब्रिक बचा के रखना है जिससे कि हम इसको अंदर के साइड को फोल्ड करके सिल सकें। तो बस इसको हम अंदर के साइड को फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पर हम अपना पार्ट ले लेंगे जिस जिधर साइड हमें अपनी घट मतलब बढ़ुआ पट्टी बनानी है। अब ये बढ़ुआ पट्टी को हम जो पट्टी तैयार किया इसको इस तरह से रखेंगे, आगे से सिलाई लगा लेंगे। ये हमने सिलाई लगा दिया, इसको पूरा ओपन कर लेंगे। अब जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को रखेंगे और बस यहाँ पर जो हमने पट्टी बनाई है उसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि कटा हुआ कपड़ा तो हमारा वैसे भी फोल्ड है। और बस ऐसे फोल्ड करके ऊपर से हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ध्यान रहे नीचे की जो हमारी पट्टी है वो मतलब सिलाई में दबनी चाहिए, ठीक है। अब ये सिलाई लगाने के बाद जो भी हमारा एक्स्ट्रा का पट्टी है उसे हमें बिल्कुल बराबर से कट कर लेना है, ऊपर से गले के पास से और नीचे से नीचे के बराबर से। तो इस तरह से हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर ली है। ये हमारी घटवा और बढ़ुआ पट्टी बन के रेडी हो चुकी हैं। अब यहाँ पर हमारा गला बनाएंगे, क्योंकि हमारा पीछे का गला जो है वो डिज़ाइन में है, तो इसलिए हम यहाँ पर पहले अपना गला कंप्लीट कर लेंगे। तो गला हमें पाइपिंग में नहीं बनाना है, इसलिए हमने यहाँ पर अस्तर वाली पट्टी ली है। लेकिन अगर हमें पाइपिंग में बनाना होता तो हम अपने मेन फैब्रिक की पट्टी लेते हैं ना। तो यहाँ पर हम तुरपाई वाला गला बना रहे हैं, तो इसके लिए हमने अस्तर की पट्टी ली है। और एब में जो हमने कटिंग किया था, जब देखा था आप लोगों ने कि कैसे हमने ये पट्टी निकाली है। अब हम उसी पट्टी को ऐसे रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे डबल फोल्ड करके, और आगे से कटे हुए कपड़े को अंदर की साइड को फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। कहीं कहीं पे हमने कट्स लगा दिया है जिससे कि ये आसानी से फोल्ड हो जाए। और बस यहाँ पर जो मार्जिन था उसको हम पट्टी की साइड को करते हुए एक बार सिलाई लगा लिया है।
और ये सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इस पट्टी को ऐसे अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर अब हम बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें बड़ी बखिया से तो मतलब तुरपाई करनी होगी तो ये सिलाई हमें खोलनी पड़ेगी, इसलिए हमने बड़ी बखिया से सिलाई लगाया हुआ है। अब चलो सेम इसी तरह से दूसरा वाला गला भी हम बना लेते हैं। तो ये दोनों गला हमारे बन चुके हैं। अब हम इसको इस तरह से घटवा पट्टी को बढ़वा पट्टी के ऊपर रखेंगे और पिन से सिक्योर कर देंगे। तो ये हमने यहाँ पर पिन से सिक्योर कर दिया है। ये हो गया हमारा आगे का पल्ला कंप्लीट। अब हम इसको साइड में रखते हैं, पीछे का पल्ला ले लेते हैं। ये हमारा पीछे का पल्ला। अब हम पीछे के पल्ले को ऐसे ही बराबर से रखेंगे। रखने के बाद देखो यहाँ पर हमने गला इसलिए पहले नहीं कट किया था क्योंकि अगर हम मतलब वैसे कट कर लेते तो थोड़ा इधर उधर हो जाता है, इसलिए हम मेन फैब्रिक में रखने के बाद ही इसकी पहले हम देख लेते हैं कि कैसे इसका गला आएगा। तो ये हमें बिल्कुल सेंटर से रखना है, ठीक है। हमने इसको बिल्कुल सेंटर से रख दिया। अब रखने के बाद देखो इसको ऐसे बिल्कुल बराबर से रखा। रखने के बाद यहाँ पर हमारी जितनी लंबाई आ रही है वहाँ पर हम निशान लगा देंगे। और यहाँ पर हमारा देखो गला कैसे बनेगा, ऐसे थोड़ा सा आ जाएगा, बिल्कुल वी नहीं रहेगा, थोड़ा सा वी में हल्की सी गोलाई कर सकते हैं इसमें, क्योंकि यहाँ पर पैटर्न हमारा जो है सिर्फ नीचे की साइड है, ऊपर की साइड इतना नहीं है, जिससे कि हमारा हल्का सा गोलाई में भी आ जाएगा आराम से। तो चलो इसको हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने इसको डबल फोल्ड करके ऐसे रख लिया बिल्कुल सेंटर से, और फिर इसके बाद यहाँ पर हमने ढाई इंच पर निशान लगाया। अब ये निशान लगाने के बाद देखो इसकी लंबाई हमारी थी दस इंच, तो यहाँ पर हम कटिंग करके सीधे बनाएंगे तो नीचे से हमारा थोड़ा सा फैब्रिक सिलाई में जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पर इसकी लंबाई अब ले ली है साढ़े नौ इंच। अब इसकी लेंथ जितनी रखनी है उसके हिसाब से हम नहीं करेंगे, क्योंकि पैटर्न के हिसाब से यहाँ पर गला रखेंगे ना। तो हम इस तरह से साढ़े नौ इंच पर निशान लगा लिया और फिर इसके बाद इधर साइड को एक लाइन खींच लिया और बस यहाँ पर क्या करेंगे, ऐसे निशान लगा लेंगे हल्का सा वी का शेप देते हुए। तो बस यहाँ पर ये हमने हल्का सा वी का शेप दे दिया है, जिससे कि गला भी छोटा ना हो और बन भी जाए, हमारा पैटर्न भी ना जाए ज़्यादा। तो बस इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर ली है, देख सकते हो। अब ये हम अपना मेन फैब्रिक ले लेंगे। मेन फैब्रिक के सीधे साइड में हम अपना अस्तर वाला फैब्रिक रखेंगे, तो इसको हम इस तरह से रख लेते हैं। ये हमने यहाँ पर रख लिया। रखने के बाद नीचे से हम सिलाई, देखो हम अस्तर के वो मेन फैब्रिक के सीधे साइड में अस्तर रखा है, ठीक है, और नीचे सिलाई लगानी है और गले पे सिलाई लगा लेनी है। नीचे से जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक उसे कट कर देना है, छोटे छोटे से कट्स लगा देना है। और फिर इसके बाद यहाँ पर हम गले पे सिलाई लगा लेंगे, बिल्कुल एक पैर का मार्जिन लेते हुए, और जो अंदर का फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल देंगे। और फिर यहाँ पर भी छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे, जिससे कि आसानी से फोल्ड हो जाएगा। जो पिन वगैरह लगा के रखा था उसे हमने निकाल दिया है। अब इसके बाद यहाँ पर इसको ऐसे अंदर से हाथ डालना है और इसको सीधा कर लेना है। तो इसलिए हमने यहाँ पर सीधे साइड में रखा था, क्योंकि ये पलट के अब हमारा अस्तर उल्टे साइड में चला जाता है। अब इसके बाद यहाँ पर हम नीचे से सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ पर नीचे से सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें गले पे सिलाई लगा लेनी है। तो चलो यहाँ पर हम ऊपर से फिनिशिंग वाली सिलाई भी लगा देते हैं। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है।
तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है, अब देख सकते हो। अब ये सिलाई लगाने के बाद देखो यहाँ पर हमको क्या करना है, इसको पलट लेना, उल्टा साइड करके ले लेना है और मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेना है। तो चलो यहाँ पर अब हम बड़ी बखिया से मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेते हैं। पिन वगैरह जो हैं उनको निकालते जाएंगे, अगर कहीं पे नग वगैरह हैं तो उन्हें भी निकाल देंगे, क्योंकि हमारी मशीन पे फंसेंगे तो फिर वहाँ पर दिक्कत आएगी। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। अब सेम तरीके से दूसरे साइड भी हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है, देख सकते हो। और जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक था कट कर दिया है। अब इसके बाद यहाँ पर जो हमारा डॉट है, डॉट को पकड़ना है और इस तरह से डबल करना है और सिलाई लगा देनी है अच्छी फिनिशिंग के साथ में। मतलब सिलाई इस तरह से लगाना है अच्छे से लॉक करते हुए, क्योंकि यहाँ पर अब नीचे से फोल्ड तो होगा नहीं, इसलिए नीचे की साइड से हमें इसको लॉक कर देना है सिलाई को। और बस यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, ये लटकन मैंने बनाया है, तो अगर आपको ये सीखना है कि कैसे मैंने बनाया है तो इंस्टाग्राम पर मैंने पोस्ट करा है वीडियो, तो जाइएगा वहाँ से सीख लेना। इंस्टाग्राम आईडी है ब्यूटी संध्या एक दो तीन चार, सर्च करना, आपको मेरे वीडियोस मिलने लगेंगे, तो वहीं पे मुझे फॉलो कर लेना और मेरी सारी वीडियोस देखता देखते रहना, ठीक है। अब चलो यहाँ पर हमने अपना फ्रंट पार्ट उठा लिया जो तैयार किया था, और बैक पार्ट को फ्रंट पार्ट को दोनों को सीधा साइड अंदर की साइड को रखा है और बस यहाँ पर शोल्डर को मिलाते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा के कंप्लीट करा। अब यहाँ पर हम सीने का नाप डालेंगे, नीचे की साइड कमर का नाप डालेंगे। तो जो भी हमारा सीना है उसका हाफ, मतलब हाफ करके, हाँ टोटल सीना है उसका हाफ करके हमने निशान लगाया। कमर जितनी है टोटल हाफ करके निशान लगाया और बस यहाँ पर ऐसे लाइन खींच लेनी है सीने और कमर वाली निशान से। बस इस तरह से ये लाइन खींचा। लाइन खींचने के बाद यहाँ पर इस तरह से डबल सिलाई हमने चला दी है। और जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है, जैसे हमारा फ्रंट पार्ट में थोड़ा सा बेल्ट आगे की साइड बढ़ा हुआ होता है, तो इस तरह से इसको कट करना है। और जो पीछ हमारे बैक पार्ट में थोड़ा सा फैब्रिक बचता है, क्योंकि वहाँ पर हम बराबर से कटिंग करते हैं लेकिन बैक पार्ट में हमारी प्लेट नहीं डलती है, तो हमने उसको क्या करना है, इस तरह से डबल मतलब फोल्ड करके सिलाई लगा देना है, जिससे कि हमारे कटे वगैरह कपड़े ना दिखें, धागा वगैरह ना निकले और फिनिशिंग भी अच्छी रहे। अब यहाँ पर हम स्लीव्स लगाएंगे, तो स्लीव्स लगाने के लिए जो हमने स्लीव्स कट किया था उसको ले लेंगे और इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर आगे की साइड से सिलाई लगाएंगे, तो हमने पिन से थोड़ा सा सिक्योर करा है और बस सिलाई लगा दिया है। इसके बाद यहाँ पर हम आगे का जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक था उसे कट कर दिया है, छोटे छोटे से कट्स लगा दिया है। जो मार्जिन है उसको हम अपने अस्तर वाले कपड़े की साइड को करेंगे, सिलाई लगा देंगे और फिर से इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब ऐसे फोल्ड करने के बाद फिर इसको अच्छे से इसको फिनिशिंग के साथ में रखेंगे और आगे से फिर से फिनिशिंग वाली सिलाई लगा देंगे। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। अब इसको ऐसे पलट लेंगे। पलटने के बाद मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेंगे। तो चलो यहाँ पर अब हम मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेते हैं बड़ी बखिया से, क्योंकि हमें जब भी हम मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक जोड़ते हैं तो उसे हम बड़ी बखिया से ही जोड़ते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर क्या करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक उसे बिल्कुल अस्तर वाले फैब्रिक के बराबर से कट कर दिया है। आगे की साइड ये हमारी लेस थी जो कि हमारे ब्लाउज़ में ही निकली हुई थी, तो इसको हम स्लीव्स में ऐसे लगा देंगे। तो बस इस तरह से पकड़ना है और इसको ऐसे लगा देना है। तो चलो यहाँ पर हम इसे सिलाई मतलब जोड़ देते हैं। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया है, जो भी एक्स्ट्रा था उसे कट कर दिया है। अब हमने जैसे इसको कंप्लीट करा है सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव्स भी हमने तैयार कर लिया है। अब इसको हम ऐसे डबल करके रखेंगे और यहाँ पर आगे की साइड फिटिंग का नाप डालेंगे। तो जो भी आपका फिटिंग साइज हो वो डाल दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर पाँच इंच लिया है फिटिंग साइज़ और बस यहाँ पर इस तरह से निशान लगा दिया। अब ये निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम इस तरह से लाइन खींच देंगे। कोने की साइड एक इंच लगभग मार्जिन छोड़ते हुए हमने यहाँ पर लाइन खींचा है और बस उसी लाइन के ऊपर यहाँ पर हम सिलाई चला देंगे। तो डबल सिलाई ज़रूर लगा देनी है, एक बाहर से भी अगर किसी को कभी ढीला करना हुआ तो वो आराम से कर सकता है। दोनों सिलाई लगाने के बाद अब हमने इसको सीधा करके ले लिया है और ब्लाउज़ को उल्टा करके लेना है, ठीक है। और ब्लाउज़ को उल्टा करके यहाँ पर सीधा कर मतलब ऊपर की साइड फ्रंट पार्ट रखना है और जो हमारी स्लीव्स है वो सीधी है। सीधी लेने के बाद जहाँ जो हमारा हाफ इंच डाउन रहता है उसे ऊपर रखना है। तो इस तरह से पता चलेगा हमारी कौन सी स्लीव्स किधर की। अब ये पता करने के बाद इस स्लीव्स को हम जो जिधर की है उसी स्लीव्स को उधर डाल देंगे आर्म होल के अंदर ऐसे। और ऐसे डालने के बाद यहाँ पर दोनों की गोलाई सबसे पहले बराबर होनी चाहिए, तो वो नाप लेना है आपको अच्छे से, उसके बाद ही सिलाई लगाना शुरू करना है, वरना अगर छोटा बड़ा हो जाएगा तो फिर वहाँ पर आपका सिलाई अच्छा नहीं आएगा। तो अच्छे से हमने यहाँ पर ये पूरा बराबर है क्योंकि मैंने उसी हिसाब से कटिंग की है, उसी हिसाब से सिलाई की है, तो बस दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर है। अब जो हमारा फ्रंट ब्लाउज़ का मार्जिन है उसको हम फ्रंट पार्ट की साइड को ऐसे फोल्ड करके तीरा बना के रखेंगे और स्लीव्स वाला मार्जिन उसके अपोजिट साइड तीरा बना के फोल्ड कर दिया है। और बस पूरे गोलाई में हमने यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लिया है। तो ये हमारी सिलाई स्लीव्स बन के रेडी हो चुकी है, देख सकते हो। अब जैसे हमने ये वाली स्लीव्स तैयार किया है सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव्स को भी जोड़ के तैयार कर लेंगे। तो चलो इसे भी हम जोड़ लेते हैं। तो ये दूसरी स्लीव्स हमने जोड़ लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर नीचे का फोल्ड करेंगे। तो नीचे का फोल्ड करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से करा और ऐसे करने के बाद अब हम नीचे से इसको कट कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। पिन वगैरह जो थे उसे हमने निकाल के साइड में रख दिया है। इसको पूरा ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम अपने आगे वाले पल्ले की तरफ को रखेंगे और बस नीचे से इस तरह से सिलाई मतलब इसको पहले फोल्ड कर लेंगे। अगर आपका फैब्रिक जैसे कम हो रहा है तो अलग से भी पट्टी लगा सकते हो, अगर नीचे ज़्यादा चौड़ा रखना है तो मेरा आराम से फोल्ड हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर इसको नीचे से ऐसे फोल्ड कर ली हूँ और बस यहाँ पर बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे क्योंकि तुरपाई करनी होगी, बाद में इसे खोल देंगे। तो ये हमने यहाँ पर इधर सिलाई लगा लिया है, सेम ऐसे ही दूसरी साइड भी हम सिलाई लगा देंगे।
तो बस यहाँ पर भी हम सिलाई लगा के इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोनों साइड हमने सिलाई लगा लिया है, देख सकते हो ये नीचे का भी फोल्ड हो चुका है। तो ये हमारा पूरा ब्लाउज़ बन के रेडी हो गया है। अब केवल यहाँ पर हमारा हाथ का वर्क बचा हुआ है, तुरपाई वगैरह, हुक वगैरह लगाना। तो चलो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही नई नई वीडियोस देखने के लिए। तो चलो मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो और भी लोगों पे शेयर कर दीजिएगा और अगर अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लो जाके। बाय।